नमस्कार and I welcome yours to Manoj Singh. Now recently Harappan civilization से जुड़ी काफ़ी रिपोर्ट सामने आ रही हैं। यहाँ पर द हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है, new evidence suggest Harappan civilization is 7000 to 8000 year old. मतलब कि हड़प्पन सभ्यता 7000 से 8000 साल पुरानी है। तो इसमें अलग खास बात क्या है? खास बात यह है कि जो अभी तक माना जा रहा था कि हड़प्पन सभ्यता 2500 बीसी से लेकर 1800 बीसी के बीच में है, लेकिन अब ये रॉन्ग हो चुका है। नाउ आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। The people of the Indus valley civilization worshipped, मतलब ये लोग किसकी पूजा करते थे, किसको ज़्यादा मानते थे? तो आपके ऑप्शन हैं विष्णु, पशुपति, इंद्र या फिर ब्रह्मा। कमेंट सेक्शन में उत्तर दीजिए, जिसका भी सही होगा मैं उसे रिप्लाई कर दूंगा। प्लस वीडियो के अंत में मैं आपको इसका आंसर बता दूंगा। नाउ ये है हमारा प्यारा भारत और इसी के आसपास जो आप इलाका देख रहे हैं, ये पाकिस्तान हो गया, इंडिया हो गया या फिर अफगानिस्तान हो गया, इसी के आसपास का जो ये पूरा इलाका है ये इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर आता था। अच्छा, हमें सबसे पहले इस इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पता कैसे चला? तो ये पता लगा हमें 1921 में जब हड़प्पा की खोज हुई। हड़प्पा एक शहर था, वहाँ उसकी खोज हुई, उसके बाद हल्का हल्का करके इस पूरे इलाके की खोज की गई। और हड़प्पा अभी कहाँ है इस वक्त? ये है पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस में। उसके अलावा आपने मोहनजोदारो का भी नाम सुना होगा, यहाँ तक कि उसकी पिक्चर भी आई है। तो वो कहाँ है भाई? वो है पाकिस्तान के सिंध प्रोविंस में। और जो ये हड़प्पा शहर था और मोहनजोदारो शहर था, ये दोनों एक ही रिवर पर बसे थे जिसका नाम था इंडस रिवर। इसीलिए इस पूरी सिविलाइजेशन का नाम ही पड़ गया इंडस वैली सिविलाइजेशन। और उसके अलावा भारत में इंडस वैली सिविलाइजेशन कहाँ कहाँ फैली? तो ये फैली हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में सबसे फेमस रोपड़ हो गया, राखीगढ़ी, आपने सुना होगा इसके बारे में, ठीक है। उसके बाद ये गुजरात तक गई। गुजरात में जो इनका सबसे बड़ा पोर्ट था वो था लोथल। जिसने हिस्ट्री पढ़ी होगी उसे इसके बारे में पता होगा। अभी क्या हुआ है इस वक्त? अभी ये हुआ है कि जो डेक्कन कॉलेज पुणे के रिसर्चर हैं उसके साथ central archaeological survey of India यानी कि एएसआई, इन दोनों ने साथ में जो राखी गढ़ी है, इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो राखी गढ़ी है उसको डिस्कवर किया है। और अभी के हिसाब से ये जगह कहाँ पर है? ये जगह है हरियाणा के हिसार ज़िले में। हिसार में एक जगह है जिंद नाम से, उसी के पास में ये डिस्कवर किया गया है।
और उसी से ये पता लगा है कि ये 8000 साल पुराना है, यानी कि 6000 बीसी। और इससे पहले कितना था? 2000 बीसी से 1800 बीसी तक। अच्छा, ये Harappan civilization की खोज की किसने थी? तो ये की थी दयाराम साहनी ने। और जो मोहनजोदारो है उसकी खोज किसने की? तो उसकी खोज की आर डी बनर्जी ने एक साल बाद, यानी कि 1922 में। नाउ मैंने आप सभी से एक क्वेश्चन पूछा था कि the people of the Indus valley civilization worshipped. आपके ऑप्शन थे इसमें विष्णु, पशुपति, इंद्र या फिर ब्रह्मा। तो इसका सही उत्तर है पशुपति। धन्यवाद।